नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप लोग इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप लोगों को भी इसी तरीके के अपडेट्स मिलती रहें। और जो मित्र पहले सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोग इस वीडियो को लाइक कर दें। सबसे पहले बात कर लेते हैं एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की। कल प्रयागराज में एक विशाल धरना प्रदर्शन हुआ था और कल इसके बारे में मैंने बहुत सारे वीडियो भी बनाए। कल किसी से मुलाकात तो नहीं हो सकी, लेकिन ये आश्वासन मिला था पुलिस के अधिकारियों से कि बहुत जल्द इनकी मुलाकात लोक सेवा आयोग के अधिकारियों से करवाई जाएगी। इस आश्वासन के बाद में ये धरना स्थगित कर दिया गया और विद्यार्थियों को बताया गया था कि आज पुनः धरना प्रदर्शन होगा और अगर आज मुलाकात नहीं होती है चेयरमैन से तो फिर ये धरना आमरण अनशन में बदल जाएगा और लगातार धरना प्रदर्शन चलेगा। लेकिन कल शाम को फिर से प्रयागराज में पुलिस के अधिकारियों के साथ में शाम को सात बजे एक मीटिंग हुई है और उसमें कुछ क्या हुआ है उसे आप लोग यहाँ पर देख लें। ये प्रेस विज्ञप्ति है, लिखा हुआ है कि एलटी समर्थक मोर्चा के पदाधिकारियों विक्की खान, शेर सिंह, पंकज अंगारा, अनिल उपाध्याय की शाम सात बजे एसपी सिटी और सीओ सिविल लाइंस के साथ डेढ़ घंटे तक मीटिंग हुई। पुलिस प्रशासन द्वारा कल के कार्यक्रम के बारे में आयोग के पदाधिकारियों के साथ बातचीत भी की गई। इसके बाद मोर्चा पदाधिकारियों की पुनः मीटिंग हुई तथा निर्णय लिया गया कि कल सुबह 10 बजे से किया जाने वाला धरना प्रदर्शन स्थगित किया जाता है। पुलिस ने ये दबाव बनाया और पुलिस ने कहा कि, कि आप लोग ये धरना प्रदर्शन मत करें और आपकी जो मुलाकात है वो चेयरमैन से करवाई जाएगी। तो पुलिस अधिकारियों के कहने पर ये और प्रशासन के कहने पर ये धरना प्रदर्शन जो आज होने वाला था उसको यहाँ पर लिखा हुआ है कि तत्काल प्रभाव से स्थगित किया जाता है। किसी भी दशा में कोई भी विद्यार्थी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग न पहुँचे। एक बजे इतने ये जो नीचे नाम लिखी हैं ये लोग आए। लिखा है कल आने वालों का नाम है विकी खान, शेर सिंह, पंकज अंगारा, कुलदीप यादव, मनोज वर्मा, अनिल उपाध्याय, सिद्धू, सतीश पांडे, रजनीश यादव, दुर्गेश सिंह, सौरभ वर्मा, अजय वर्मा, सतीश यादव, नितिन चौधरी, इतने लोगों के नाम हैं। ये लोग आज दोपहर लोक सेवा आयोग पहुंचे, यानी कि विद्यार्थियों का एक जो प्रतिनिधिमंडल है केवल वो प्रतिनिधिमंडल लोक सेवा आयोग पहुंचेगा और प्रशासन ने धरना करने की इजाज़त नहीं दी है। फिलहाल ये जानकारी थी और जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। इसकी बाद में अब बात कर लेते हैं टीईटी सीटीईटी में छूट का लाभ नहीं। अभी हाल ही में यानी कि कल के वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि एनसीटीई ने एक प्रस्ताव बनाया है और बड़ी छूट दी है विद्यार्थियों को जिनके स्नातक या परास्नातक में 50 प्रतिशत नहीं है, वो भी टीईटी कर सकते हैं। यानी कि दोनों में से किसी में भी, या तो स्नातक में या तो परास्नातक में अगर 50 प्रतिशत से ज़्यादा नंबर है तो आप लोग टीईटी कर सकते हैं। यह उम्मीद जताई जा रही थी कि जो सीटीईटी की परीक्षा अभी हाल ही में होनी है और यूपीटीईटी की जो परीक्षा हाल ही में होनी, इसमें छूट का लाभ मिलेगा। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ये स्पष्ट हो गया कि ये जो चीज़ें हैं ये इस टीईटी और सीटीईटी में नहीं लागू होंगी। लेकिन राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने 29 जुलाई 2011 से पूर्व बीएड करने वालों को शिक्षक पात्रता परीक्षा में शामिल होने के लिए स्नातक और परा स्नातक में 50 प्रतिशत अंकों की अनिवार्यता में छूट दे दी है, लेकिन अगले महीने होने वाले टीईटी और सीटीईटी में इसका लाभ अभ्यर्थियों को नहीं मिलेगा। एनसीटीई ने 13 नवंबर को अधिसूचना जारी की है और जबकि 8 दिसंबर को प्रस्तावित सीटीईटी और 22 दिसंबर को होने जा रहे टीईटी के आवेदन एवं अन्य औपचारिकता पहले ही शुरू हो चुकी हैं। शिक्षक पात्रता परीक्षा के बारे में एनसीटीई के संशोधन परीक्षा नियामक प्राधिकारी को म, को मंगलवार तक प्राप्त नहीं हुआ, यानी कि जो पीएनपी है वहां पर ये प्रस्ताव अभी तक नहीं पहुंचा है। तो ऐसे में 2019 की परीक्षा में नई अधिसूचना के अनुसार संशोधन संभव नहीं होगा। 29 जुलाई 2011 के पहले बीएड के लिए 50 प्रतिशत अंकों की अनिवार्यता नहीं थी। बाद में एनसीटीई ने स्नातक एवं परास्नातक में 50 फीसदी से कम अंक पाने वालों को भी बीएड करने की अनुमति दे दी है। तो ये इस साल लागू नहीं होगी, अगली बार से ये चीज़ें लागू होंगी। अगली सूचना भी टीईटी की है। लिखा है कि टीईटी की गाइडलाइन जारी। 22 दिसंबर को होने वाली टीईटी यानी शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 के लिए मंगलवार को बेसिक शिक्षा विभाग की अपर मुख्य सचिव रेणुका कुमार ने परीक्षा केंद्र निर्धारण और सुरक्षा की गाइडलाइन जारी कर दी है। हर परीक्षा केंद्र के 200 गज की परिधि में धारा एक सौ चौवालीस लागू कर दी जाएगी। परीक्षा केंद्र में केंद्र व्यवस्थापक, पर्यवेक्षक और स्टैटिक मजिस्ट्रेट को कैमरा युक्त मोबाइल फोन ले जाने की अनुमति नहीं होगी। टीईटी के लिए राजकीय और सहायता प्राप्त स्कूलों को ही परीक्षा केंद्र बनाया जाएगा। अत्यंत आवश्यक होने पर शहर या गांव के प्रमुख निजी स्कूल को डीएम की अध्यक्षता में गठित समिति की अनुमति से परीक्षा केंद्र बनाया जाएगा। अभ्यर्थियों को भी परीक्षा के कक्ष में केवल काला बाल पेन ले जाने की अनुमति होगी। तो ये गाइडलाइन जारी कर दी गई हैं, परीक्षा की तैयारियां हो रही हैं। और बहुत सारे विद्यार्थी ये पूछ रहे थे कि क्या इसकी परीक्षा की तिथि जो है वो बढ़ सकती है, तो कदापि नहीं बढ़ सकती, बिल्कुल भी नहीं बढ़ने वाली है। पूरी तैयारियां हो चुकी हैं, सेंटर पहले से ही बुक हो चुके हैं। यही सूचना अलग अलग समाचार पत्रों में भी छपी हुई है कि डीएम, एसपी और शिक्षा विभाग को सौंपा गया टीईटी का जिम्मा। और यही सब जानकारी लिखी किस तरीके से प्रश्न पत्र रखे जाएंगे डबल लॉकर में। देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है और कौन कौन देखेगा, कौन पर्यवेक्षक बनेगा, कैसे सेंटर बनाए जाएंगे। लिखा है कि राजकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक व डिग्री कॉलेजों को ही बनाए परीक्षा केंद्र। प्राइवेट जो विद्यालय होते हैं उनको परीक्षा केंद्र न बनाए, वहाँ धांधली की शिकायतें ज़्यादा मिलती हैं। तो या तो जीआईसी या तो जो एडेड विद्यालय वहाँ पर, या तो कोई डिग्री कॉलेज हो तो वहाँ पर सेंटर हो सकता है। यहाँ पर कुछ चीज़ें खासतौर से ध्यान देने वाली हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ कि स्मार्टफोन सभी के लिए प्रतिबंधित, चाहे अधिकारी हो, चाहे टीचर हो, चाहे व्यवस्थापक हो, कुछ भी हो, आप किसी को भी अनुमति नहीं है। नीचे लिखा है कि ये तीनों अधिकारी बिना कैमरा वाला वह फ़ोन जो स्मार्टफ़ोन नहीं है वो लेकर जा सकते हैं। ऐसे परीक्षार्थी केंद्र पर केवल प्रवेश पत्र, काला बाल पॉइंट पेन लेकर ही प्रवेश करें। अन्य किसी तरह की कोई सामग्री लाने की अनुमति नहीं है। कक्ष निरीक्षक व कर्मचारी कोई भी सामग्री लेकर प्रवेश नहीं करेंगे। हर केंद्र पर पर्याप्त पुलिस बल तैनात रहेगा। ये देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि यूपीटीईटी समय पर नहीं बढ़ेगी मियाद। बहुत सारी चर्चा हो रही थी, शायद इसकी जो डेट है, आवेदन की जो लास्ट डेट खत्म हो गई वो बढ़ाई जाएगी। तो आवेदन की जो लास्ट डेट है, मैंने कल भी बताया था कि बढ़ाई नहीं जाएगी। लिखा, उत्तर प्रदेश पात्रता परीक्षा दो हज़ार उन्नीस को लेकर के चर्चाओं का दौर जारी है। सोशल मीडिया आवेदन फिर से लेने और परीक्षा की तारीख बढ़ने का दुष्प्रचार भी शुरू हो गया है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने स्पष्ट किया कि इम्तिहान बाईस दिसंबर को ही होगा। फिलहाल ना तो आवेदन लिए जाएंगे और ना ही तय तारीख में बदलाव हो रहा है। तो अब इसके बाद में बात कर लेते हैं सेवा मंडल परीक्षा की। कोआपरेटिव बैंकों की जो भर्तियां सेवा मंडल के माध्यम से होती थी, बहुत ही ज़्यादा भ्रष्टाचार से युक्त होती थी। आप लोगों को पता होगा कि दो तीन साल पहले कोआपरेटिव बैंकों से बहुत भर्तियां हुई, प्रबंधकों की हुई, सचिवों की हुई, क्लर्कों की। तो किसी भी विद्यार्थी को पता ही नहीं चला कि कब भर्ती का विज्ञापन आया। ऑफलाइन इसका विज्ञापन आया था, लोगों ने ऑफलाइन इसको भरा और ऑफलाइन ही इनका सिलेक्शन भी हो गया। तो बैकडोर से ये भर्तियाँ होती थी, खुल कर के धांधली होती थी, सबको पता था। और इसलिए इस बार अब सरकार ने ये आदेश दिया कि ये जो भर्तियाँ हैं ये आईबीपीएस के माध्यम से होंगी। और आईबीपीएस इनकी जो सभी परीक्षाएं, चाहे वो क्लर्क की हो चाहे वो प्रबंधक की हो, सभी परीक्षाएं करवाएगा। इसके लिए अधिवाचन भी भेज रहा है और बहुत जल्द ही बड़े पदों पर भर्तियां आने वाली हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ कि तेरह सौ पद रिक्त हैं, पचास जिला सहकारी बैंकों में दो सौ से अधिक पद रिक्त है उत्तर प्रदेश कोआपरेटिव बैंक में। और यहाँ पर नीचे ये भी लिखा हुआ है, ये देखिए, ये यहाँ पर इस समय पचास जिला सहकारी बैंकों में करीब तेरह सौ और उत्तर प्रदेश कोआपरेटिव बैंकों में दो सौ पद रिक्त हैं और इन पदों पर भर्ती के लिए जल्द ही विभाग आईपीएस को अधियाचन भेजेगा और उसके बाद में एक फेयर भर्ती यहाँ से होगी। देखिए यह यह लिखा हुआ कि प्रदेश के सहकारी बैंकों में कार्मिकों की भर्ती करने का अधिकार सेवा मंडल से छीन लिया गया है। सरकार ने अब मुंबई की संस्था Indian Institute of Banking Personnel Selection के माध्यम से भर्तियां कराने का फैसला किया है। मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद प्रमुख सचिव सहकारिता एम वी एस रामी रेड्डी ने भर्तियां आईबीपीएस से कराने का आदेश जारी किया है। आईबीपीएस भारतीय रिजर्व बैंक और केंद्रीय वित्त संस्थाओं द्वारा स्थापित एक स्वायत्त संस्था है। यह संस्था आरबीआई, एसबीआई, नाबार्ड, सिडबी, एलआईसी आदि के कार्मिकों की भर्ती के लिए परीक्षाएं आयोजित करती है। वर्ष 2018-19 में आईबीपीएस द्वारा कराई गई परीक्षाओं में एक करोड़ अभ्यर्थी शामिल हुए थे। नाबार्ड के सुझाव पर सीएम ने दिए थे आदेश। प्रदेश में भाजपा की सरकार बनने के साथ ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के संज्ञान में यूपीसीबी और डीसीबी में हुई भर्तियों में अनियमितताओं की शिकायतें मिली थी।
शिवपाल यादव के पास में इसके प्रभार था और सबको मालूम था कि क्या हुआ है। और सेवा मंडल के ज़रिए लिखा है, नेता बड़े अधिकारी अपने चहेतों की भर्ती कराते थे और दिसंबर 2017 में एक बैठक के दौरान नाबार्ड की तरफ़ से सहकारी बैंकों की भर्ती प्रक्रिया से सेवा मंडल को हटाकर आईबीपीएस को सुझाव दिया था, जिसके बाद में मुख्यमंत्री ने भर्तियाँ आईबीपीएस से कराने के निर्देश दिए थे। इसी निर्देश के आधार पर प्रमुख सचिव सहकारिता ने आईबीपीएस से भर्तियाँ कराने के लिए पत्र लिखा। तो अब जो ये कोऑपरेटिव की भर्तियाँ हैं, ये आईबीपीएस से होंगी। तो दोस्तों, ये उत्तर प्रदेश में भले ही भर्तियाँ, जितनी भी भर्तियाँ रुकी हुई हों, लंबित हो रही हों, और उसके कुछ प्रमुख कारण हैं। भर्ती प्रक्रियाओं में बहुत ज़्यादा बदलाव होने होने जा रहा है और हुआ भी है। उसी बदलावों की वजह से आप लोग देख रहे होंगे कि जो भी भर्तियों के जो परिणाम आ रहे हैं, उनकी जो कट ऑफ है वो काफ़ी नीचे जा रही है। कोआपरेटिव वगैरह की जो एग्ज़ाम होते थे वो फॉर्मेलिटी होती थी, उनमें किसी का चयन परीक्षा के माध्यम से नहीं होता था, बैकडोर से ही होता था। और अब ऐसी उम्मीद है कि कोआपरेटिव बैंक की जो भर्तियाँ होंगी आईपीएस से उनकी cut off normal cut off जाएगी, जिस तरीके की साधारण बैंक की कट ऑफ जाती है, और सभी योग्य अभ्यर्थियों का चयन होगा। भ्रष्टाचार को रोकने के लिए बहुत सारे सुधार किए हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने भी, चाहे बायोमेट्रिक वाली बात हो, चाहे कैमरा की रिकॉर्डिंग वाली बात हो, ये इन्हीं सब सुधारों की वजह से है। अब जो नए परिणाम आ रहे हैं पिछले कुछ दिनों से, उनमें बहुत ही कम मेरिट जा रही है, कट ऑफ जा रही है। अभी आप, आप लोगों ने देखा होगा एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा है, बहुत कम कट ऑफ गया है। अंदर से धांधलियाँ होती थी वो पूरी तरीके से रुक गई हैं। और टीजीटी पीजीटी माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग की जो भर्तियों के जो अभी तक परिणाम आए हैं उसमें भी ये कि नहीं सुना गया है कट ऑफ बहुत ज़्यादा गया है। खासतौर से अगर हम लोग बात करें सामाजिक विज्ञान इत्यादि की, इसके बाद में अधीनस्थ से भी ट्यूबवेल ऑपरेटर इत्यादि का जो आया है परिणाम, उसमें भी आप लोगों ने देखा कट ऑफ ज़्यादा नहीं गई है। ऐसी उम्मीद है कि ये जो सुधार हो रहे हैं इनकी वजह से आगे विद्यार्थियों को बहुत ही लाभ होने वाला है। इसके बाद में एक सूचना है <clears throat> CBSE की, लिखा है 2023 से CBSE की दसवीं बारहवीं परीक्षा में बड़ा बदलाव। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड वर्ष 2023 से दसवीं तथा बारहवीं कक्षा के प्रश्न पत्रों के स्वरूप में बड़ा परिवर्तन करने वाला है। इनका मकसद विद्यार्थियों में रचनात्मक, गहन तथा विश्लेषणात्मक सोच विकसित करना है। बोर्ड के सचिव अनुराग त्रिपाठी ने यह बात associate chambers of commerce and industry के मंगलवार के आयोजित कार्यक्रम में कही थी। तो 2023 में एक बड़ा बदलाव होगा, पूरे पेपर के जो पैटर्न में वो किया जाएगा। यहाँ पर लिखा है कि उन्होंने कहा कि वर्ष इस वर्ष दसवीं के विद्यार्थियों को बीस फीसदी ऑब्जेक्टिव सवालों के जवाब देने होंगे, दस फीसदी रचनात्मक सोच की सोच पर आधारित होंगे। लेकिन वर्ष 2023 से दसवीं और बारहवीं के प्रश्न पत्र रचनात्मक, नवोन्मेषी तथा गहन सोच पर आधारित होंगे। उन्होंने कहा कि हमारे देश में रोजगार उन्मुख विषयों को ज़्यादातर कोई नहीं चुनता है।
इसकी वजह से कम रोजगार और कमजोर मांग और बाजार में स्थिरता की कमी है। अब अगली सूचना है अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। दोनों पर दोनों परीक्षाओं के आखिरी चरण की सुनवाई होनी है। अड़सठ हज़ार पाँच सौ से शिक्षक भर्ती की भी सुनवाई आ, हो सकता है कि आज आखिरी सुनवाई हो या ज़्यादा से ज़्यादा एक सुनवाई और हो। और इसी तरीके से उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की भी ये आखिरी चरण की ही सुनवाई है। अब किसी भी तारीख में इन दोनों केसों का जो ऑर्डर है वो सुरक्षित हो सकता है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट। उनहत्तर हज़ार अड़सठ हज़ार की आज जो सुनवाई होगी, जो भी चीज़ें होंगी आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाएंगी। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत।